Welcome to Mastermind Of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of GK में। फ्रेंड्स, अभी हम लोग घटना चक्र में सार संग्रह प्राचीन इतिहास पढ़ रहे हैं, उसका ये पांचवा वीडियो है। चार वीडियो पहले इससे पहले अपलोड कर दिए, नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिएगा, चैनल पर जाकर के देख लीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये घटना चक्र का सार संग्रह में प्राचीन इतिहास हम लोग देख रहे हैं और ये पाँचवा वीडियो है। आज का पहला पॉइंट है फ्रेंड्स कि वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेघ अश्वमेघ यज्ञों का संपादन किया था। ठीक है, किसने? तो वाकाटक शासक कौन? प्रवरसेन ने। प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेघ यज्ञों का संपादन किया था। दूसरा पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि कनौज को महोदया, महोदयाश्री आदि नामों से अभिव्यक्त किया गया है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, कनौज को महोदया और महोदया श्री आदि नामों से भी अभिव्यक्त किया गया है। अगला फ्रेंड्स, इतिहासकार विसेंट स्मिथ ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कौन सा इतिहासकार? तो विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में, एक याद रखिएगा, अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो आपका विसेंट स्मिथ है। में समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दी है। दो सवाल बनता है इसमें। एक सवाल यह बनता है फ्रेंड्स कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ठीक है, याद रखिएगा, तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और किसने इसे कहा था फ्रेंड्स? तो विसेंट स्मिथ ने कहा था। और कौन सा बुक में? तो अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में। तो अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक विसेंट स्मिथ है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। भारत का कालिदास किसे कहा जाता है? भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो कालिदास को कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। अगला पॉइंट आपका है कि इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख समुद्रगुप्त के शासन के बारे में सूचना प्रदान करता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि समुद्रगुप्त के शासन के बारे में कौन सा अभिलेख है जो सूचना प्रदान करता है? तो इलाहाबाद का जो अशोक स्तंभ अभिलेख है उससे सूचना पर मिलता है। ठीक है, किसके बारे में? तो समुद्रगुप्त के शासन के बारे में। अगला पॉइंट आपका है, इलाहाबाद स्तंभ पर समुद्रगुप्त के संधि विग्रहिक हरिसेन ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहा गया है। बहुत अच्छा पॉइंट है फ्रेंड्स। इलाहाबाद स्तंभ पर समुद्रगुप्त के संधि विग्रह विग्रहिक हरिसेन ने संस्कृत भाषा में क्या किया है? प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है, जिसे क्या कहता है? प्रयाग प्रशस्ति भी कहा गया है।
अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा जाता है, वह प्रथम गुप्त शासक था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, परम भागवत की उपाधि किसने धारण की थी फ्रेंड्स? तो चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है, वो ही धारण किया था। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में ही चीनी यात्री फाहियान भारत की यात्रा किया था, ये भी याद रखिएगा। और हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री हेनस्वांग ने भारत की यात्रा किया था। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट आपका है कि गुप्त सम्राट <clears throat> चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य को शक विजेता कहा गया है। याद रखिएगा, शक विजेता किसे कहा गया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय अर्थात विक्रमादित्य को कहा गया है। अगला पॉइंट को देखिए फ्रेंड्स कि पश्चिम भारत के अंतिम शक राजा, अंतिम शक राजा कौन? रुद्रसिंह तृतीय को चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने पांचवीं सदी के प्रथम दशक में परास्त कर पश्चिम भारत में शक सत्ता का उन्मूलन किया था। ठीक है, अगला पॉइंट को देखें कि शकों को हराने के कारण चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की एक अन्य उपाधि सकारी भी है। ठीक है, यानी सकारी उपाधि है जो किसका है? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की है। और इसको क्यों ये उपाधि लिया था फ्रेंड्स, दिया गया था? तो शकों के हराने के उपलक्ष्य में लिया गया था। ठीक है, तो सकारी किसका है आपका याद रखें, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि चंद्रगुप्त ने इस उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के भी चलाए थे। ठीक है, शकों को जो पराजित किया था इसी उपलक्ष्य में ये उपाधि भी धारण किया था सकारी का, और चांदी के सिक्के भी चलाए थे। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि हूनों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ। ये टॉप मोस्ट वीवीआई पॉइंट है, बार बार रिपीट होता है सेट में, देखिए होगा कि भारत में हूनों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ था। स्कंदगुप्त के हाथों वे बुरी तरह परास्त हुए थे। जब हूनों ने भारत पर आक्रमण किया था फ्रेंड्स तो आपका स्कंदगुप्त के शासनकाल में किया था, जिसमें उसको बुरी तरह हार की सामना करनी पड़ी थी। तो याद रखिएगा, स्कंदगुप्त के शासनकाल में हूनों का आक्रमण हुआ था। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि गुप्त काल में बंगाल में ताम्रलिप्ति एक प्रमुख बंदरगाह था। देखिए गुप्त काल में ये ताम्रलिप्ति जो क्या है, बंदरगाह का नाम है। गुप्त काल में बंगाल में ये था। गुप्त काल में बंगाल में ताम्रलिप्ति एक प्रमुख बंदरगाह था, जहां से उत्तर भारतीय व्यापार एवं साथ ही दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, लंका, जावा, सुमात्रा आदि देशों के साथ व्यापार होता था। तो याद रखिएगा ताम्रलिप्ति है जो क्या एक बंदरगाह है, बंगाल में था और गुप्त काल के शासनकाल में। अगला पॉइंट आपका है कि गुप्त काल में गुजरात, बंगाल, दक्कन एवं तमिलनाडु वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, गुप्त काल में मुख्य रूप से गुजरात, बंगाल और दक्कन है जो वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। धन्वंतरी चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में से एक थे। पूछा जाता है फ्रेंड्स कि धन्वंतरी जो किसके दरबार में रहते थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय अर्थात विक्रमादित्य के जो नौ रत्न थे उसमें से एक थे धन्वंतरी। ये आयुर्वेद शास्त्र के प्रकांड पंडित थे, ठीक है। ये आयुर्वेद धन्वंतरी का एक वैद्य था फ्रेंड्स, आयुर्वेद का एक ज्ञाता था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के <clears throat> विक्रमादित्य के नवरत्नों में शामिल था, ठीक है। तो याद रखिए धन्वंतरी, जैसे चरक किसके दरबार में रहता था, कनिष्क के फ्रेंड्स, ये सब पूछा जाता है, उसी तरह से धन्वंतरी है जो चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में शामिल था, याद रखिएगा। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स, देखिए आएंगे आपका कि चरक कनिष्क के राजवैद्य थे, ठीक है। धन्वंतरी था जो चंद्रगुप्त द्वितीय का, और चरक कनिष्क के राजवैद्य थे जिन्होंने चरक संहिता की रचना की थी, ठीक है। ये भी याद रखा, दोनों इंपॉर्टेंट है। अगला आपका फ्रेंड्स आपका भास्कराचार्य प्रख्यात खगोलज्ञ एवं गणितज्ञ थे, उन्होंने सिद्धांत शिरोमणि तथा लीलावती नामक ग्रंथ की रचना की थी। ये देखिए इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, भास्कर भा, भास्कराचार्य क्या थे, तो खगोलज्ञ एवं गणितज्ञ थे, दोनों थे। और सिद्धांत शिरोमणि की रचना किसने ग्रंथ किसने लिखी थी, तो आपका भास्कराचार्य ने लिखा था। लीलावती किसने लिखा था, तो आपका यही भास्कराचार्य ने लिखा था। और ये लीलावती जो गणित से संबंधित है फ्रेंड्स, ये भी याद रखिए, पूछा जाता है। लीलावती जो बुक है जो भास्कराचार्य द्वारा लिखा गया है वो किससे संबंधित है, तो गणित से संबंधित बुक है। तो सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती नामक ग्रंथ की रचना किसने किया था, तो भास्कर भास्कराचार्य ने किया था। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि गुप्त काल में स्वर्ण मुद्रा को दिनार कहा जाता था, इंपॉर्टेंट है। गुप्त काल में जो स्वर्ण की मुद्रा था उसको किस नाम से जाना जाता था, तो दिनार के रूप से जाना जाता था। चीनी यात्री फाहियान के अनुसार लोग दैनिक क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग करता था। अभी मैंने बताया था फाहियान है जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था और उसके अनुसार से उन्होंने बताया कि दैनिक क्रय विक्रय के लिए कौड़ियों का प्रयोग किया करते थे चंद्रगुप्त मौर्य काल में, ठीक, चंद्रगुप्त काल में, ठीक है। गुप्त काल में मतलब कि सामान को दैनिक कार्य के लिए जो भी मतलब कि सामान लेना देना होता था उसके लिए मतलब कि विनिमय का जो साधन था कौड़ी था। ये किसने बताया था, फाहियान ने बताया था। और चीनी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भी भारत आया था। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखिक साक्ष्य एरन से प्राप्त हुआ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए फास्ट रिवीजन मैं करा रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। इससे क्या है, सभी तो पढ़ा हुआ है आप लोगों को, लेकिन एक बार इसका जब रिवीजन कर लीजिएगा सभी विषयों का तो बहुत मतलब कि फायदा होगा आपको, ठीक है। कन्फ्यूजन है धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। तो सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य कहाँ से मिला, तो एरन से प्राप्त हुआ है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सती प्रथा का साक्ष्य कहाँ से मिलता है, कौन सा अभिलेख से मिलता है, तो एरन से प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। और सती प्रथा का अंत किसने किया था फ्रेंड्स, आप लोग को पता है सती प्रथा का अंत पहले से चलता आ रहा था, लेकिन अठारह सौ कितना उनतीस ईस्वी में, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में राजा राम मोहन की सहायता से लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को अवैध घोषित कर समाप्त कर दिया था, ये भी याद रखिएगा। तो चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं कि एरन अभिलेख, ठीक है, एरन अभिलेख 510 ईस्वी का है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है, ठीक है, कि देखिए एरन अभिलेख में से ही तो पता चलता है कि जो सती प्रथा प्रचलित था फ्रेंड्स, ये तो जान गए। अब देखिए एरन अभिलेख 510 ईस्वी का है, कितना पुराना है तो 510 ईस्वी का है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति, ठीक है, गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि जब गोपराज मर गया था फ्रेंड्स तो क्या है उसके साथ में उसकी पत्नी को भी सती होना पड़ता था, जान देना पड़ता था, साथ में जला दिया जाता था, यही पहले सती प्रथा था, ठीक है। गुप्त का गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम था, ध्यान से याद रखिएगा, गुप्त संवत किसने चलाया था तो चंद्र चंद्रगुप्त प्रथम ने चलाया था। गुप्त संवत की तिथि कितना है फ्रेंड्स तो आपका तीन सौ उन्नीस ईस्वी माना जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है गुप्त वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे। ये भी इंपॉर्टेंट शासन क्वेश्चन पॉइंट है कि पूछा जाता है कि किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम यानी गांव अनुदान में दिए थे, तो आपका गुप्त गुप्त वंश के शासक नहीं दिए थे। अगला पॉइंट को देखिए, गुप्त काल में कला एवं साहित्य में हुई प्रगति के आधार पर इस काल को प्राचीनतम भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, प्राचीनतम भारत का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है तो गुप्त काल को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है तो कला एवं साहित्य में प्रगति के आधार पर कहा जाता है, ठीक है। तो प्राचीनतम भारत का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है तो गुप्त काल को कहा जाता है, याद रखिए, ये भी पूछा जाता है। अगला पॉइंट है प्राचीन भारत में सिंचाई कर को उद उदक भाग अथवा विदक भागम कहा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्राचीन भारत में सिंचाई का जो कर लगता था, टैक्स लगता था, उसको उदक भाग अथवा विदक भागम कहा गया है। चलिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट को देखते हैं, ऐतिहासिक इमारतें, मंदिर एवं स्थिति। एक साइड में आपका इमारतें और मंदिर है और वो कहाँ स्थित है ये पूछा जाता है। अजंता एवं एलोरा का एलोरा का गुफा कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स तो औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, महाराष्ट्र राज्य में, ठीक है। शांति निकेतन कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स तो आपका वीरभूमि, शांति निकेतन कहाँ पड़ता है तो वीरभूमि पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन पड़ता है, ठीक है। शांति निकेतन कहाँ पड़ता है तो आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है, वीरभूमि जहाँ पे है। आगे एलिफेंटा के गुफाएं जो मुंबई में पड़ता है, कहाँ महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। उसके बाद में महाबलीपुरम मंदिर, महाबलीपुरम मंदिर है जो कहाँ पड़ता है ये आपका तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है। मल्लालपुरम और कांचीपुरम में पड़ता है। अगला सांची स्तूप कहाँ पड़ता है तो ये मध्य प्रदेश रायसेन में पड़ता है, ठीक है। सांची स्तूप है जो मध्य प्रदेश में है, रायसेन में है जिला में। लिंगराज मंदिर है जो भुवनेश्वर में है पड़ता है फ्रेंड्स, उड़ीसा भुवनेश्वर में। सूर्य मंदिर काला पैगोडा जिसे कहा जाता है कहाँ पड़ता है कोणार्क में पड़ता है, उड़ीसा में, उड़ीसा में पड़ता है। सूर्य मंदिर है जो कहाँ, जिसे काला, देखिए सूर्य मंदिर को काला पैगोडा के कहा जाता है जो उड़ीसा में पड़ता है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। उसके बाद सोमनाथ मंदिर कहाँ है फ्रेंड्स तो आपका गिर सोमनाथ गुजरात में पड़ता है। यही सोमनाथ मंदिर को दस सौ पच्चीस ईस्वी में लूटा गया था फ्रेंड्स, ठीक है।
तो किसने लूटा था? मोहम्मद गजनवी ने इसको 1025 ईस्वी में लूट लिया था सोमनाथ मंदिर को, याद रखिएगा। दस सौ सत्रह बार उसने आक्रमण किया था भारत पर। ये सोमनाथ मंदिर है जो कहाँ पड़ता है? तो गुजरात के गिर सोमनाथ में पड़ता है। कैलाश मंदिर कहाँ पड़ता है? तो महाराष्ट्र के एलोरा में पड़ता है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहाँ पड़ता है? तो नासिक महाराष्ट्र में पड़ता है। महाबलेश्वर मंदिर कहाँ पड़ता है? तो आपका महाराष्ट्र में पड़ता है। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पड़ता है? तो माउंट आबू, राजस्थान के माउंट आबू में पड़ता है, ठीक है। ब्रह्मा मंदिर कहाँ है फ्रेंड्स? तो ब्रह्मा मंदिर पुष्कर में पड़ता है, जो राजस्थान में। ये पुष्कर कहाँ पड़ता है? राजस्थान में। ब्रह्मा मंदिर वही है। होइसेल होई होयसलेश्वर मंदिर कहाँ है? तो हेलीबिड कर्नाटका में पड़ता है। होय होयसलेश्वर मंदिर कर्नाटका में। रामेश्वर रा, रामेश्वरम मंदिर कहाँ पड़ता है? तो तमिलनाडु में पड़ता है। मीनाक्षी मंदिर मंदिर फ्रेंड्स बहुत फेमस है, बहुत पूछा जाता है। मीनाक्षी मंदिर मंदिर मदुरई में पड़ता है। मदुरई कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में। बृहदेश्वर मंदिर कहाँ है? तंजावुर में है, जो तमिलनाडु में है बृहदेश्वर मंदिर। नटराज मंदिर कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु चिदम्बरम में है। उसके बाद वेंकटेश्वर मंदिर, ये भी बार बार पूछा जाता है। वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति में पड़ता है, आंध्र प्रदेश में पड़ता है। बहुत ही फेमस है फ्रेंड्स ये मंदिर, वेंकटेश्वर मंदिर है तिरुपति आंध्र प्रदेश में। जगन्नाथ के में पुरी, जगन्नाथ के पुरी मंदिर सब देखिए याद होगा आप लोगों को फ्रेंड्स। जगन्नाथ कहाँ पड़ता है? तो जगन्नाथ मंदिर पड़ता है उड़ीसा के पुरी में। वैष्णो देवी मंदिर कहाँ पड़ता है? जम्मू कश्मीर में पड़ता है फ्रेंड्स, ठीक है। और है खजुराहो मंदिर फ्रेंड्स, खजुराहो मंदिर कहाँ पड़ता है? तो मध्य प्रदेश के छतरपुर में पड़ता है, जिसको चंदेल शासकों ने बनाया था। खजुराहो मंदिर को किसने बार बार पूछा जाता है, चंदेल शासकों ने बनाया था ये छतरपुर। छतरपुर कहाँ? मध्य प्रदेश में यहाँ पड़ता है। तो देखिए ये सभी इंपॉर्टेंट है, ये सब पूछा जाता है तो सभी को माइंड में रखिएगा, एक दो बार देखिएगा माइंड में आ जाएगा फ्रेंड्स। अगला पॉइंट आपका है गुप्त एवं गुप्तो गुप्तोत्तर काल में रेशम के लिए कौसेय शब्द का प्रयोग होता था। ये भी इंपॉर्टेंट है। कौसेय शब्द मतलब किसके लिए प्रयोग होता था? तो गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल में रेशम के लिए कौसेय शब्द का प्रयोग होता था। अगला पॉइंट आपका है कि तीसरी शताब्दी में वारंगल लोहे के यंत्रों उपकरणों हेतु प्रसिद्ध था, ठीक है। तीसरी शताब्दी में वारंग वारंगल वारंगल जगह का नाम है फ्रेंड्स आपका, लोहे के यंत्रों उपकरणों हेतु प्रसिद्ध था। तोरमान भारत पर दूसरे हुन आक्रमण का नेता था, ठीक है, हुन आक्रमण का। अभी हम लोग ने देखा था फ्रेंड्स हुनों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो आपका गुप्त काल अथी स्कंद गुप्त के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। और तोरमान था जो भारत पर दूसरा हुन आक्रमण का नेता था। पूछा जाता है कि भारत पर दूसरा हुन आक्रमण का नेता कौन था? तो तोरमान था। शतरंज का खेल भारत में गुप्त काल के दौरान उद्भूत उद्भूत हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। शतरंज का खेल है फ्रेंड्स जो भारत में इसका विकास हुआ है, उद्भव हुआ है, तो गुप्त काल के दौरान ही हुआ है, जहां इसे चतुरंग के नाम से जाना जाता था। ये याद रखिएगा, चतुरंग किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? तो शतरंज के खेल को कहा जाता था गुप्त काल में। तो पूछा जाता है सवाल ये, तो शतरंज का खेल गुप्त काल में के दौरान उद्भव हुआ, जहां इसे क्या चतुरंग कहा जाता था। अगला पॉइंट को देखिए फ्रेंड्स कि भारत भारत से यह ईरान एवं तत्पश्चात यूरोप में पहुंचा था शतरंज का खेल, ठीक है, लेकिन गुप्त काल के शासनकाल में शुरू हुआ था। महर्षि कपिल ने सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किया था, सब पहले भी बता चुका हूँ। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो महर्षि पतंजलि है। महर्षि मह, महर्षि पतंजलि, एक मिनट फ्रेंड्स, यहाँ पर महर्षि कपिल, सॉरी महर्षि कपिल ने सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किया था। जी हाँ बिल्कुल सही है, कपिल ने किया था सांख्य दर्शन का। और महर्षि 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 पतंजलि के योग दर्शन का संस्थापक आचार्य माना जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपका देखिए कि महर्षि पतंजलि को योग दर्शन का संस्थापक आचार्य माना जाता है। ध्यान से देखिए अब क्या कहा जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ महर्षि पतंजलि को योग दर्शन का संस्थापक आचार्य माना जाता है, योग दर्शन का। और न्याय दर्शन के प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो गौतम को माना जाता है, जिन्होंने अक्षपाद भी कहा जाता है। तो तीनों के याद रखें, इंपॉर्टेंट है। आपका जो सांख्य दर्शन के प्रतिपादन महर्षि कपिल ने किया था, ठीक है, और योग दर्शन के महर्षि पतंजलि ने और न्याय दर्शन के गौतम ने किया था, ठीक है। आगे पॉइंट देखिए, गुर्जर जाति का प्रथम उल्लेख पुलकेशिन द्वितीय के एहोल कर्नाटक लेख में हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। गुर्जर जाति का प्रथम उल्लेख किसका मिला है, कहाँ मिला है फ्रेंड्स? तो पुलकेशिन द्वितीय का जो एहोल लेख है, शिलालेख है, उसी में मिला है। एहोल अभिलेख छह सौ चौंतीस ईस्वी में प्राप्त हुआ। कब प्राप्त हुआ था? तो आपका छह सौ चौंतीस ईस्वी में। एहोल अभिलेख किससे संबंधित है फ्रेंड्स? तो पुलकेशिन द्वितीय से, याद रखिएगा। यह संस्कृत काव्य में लिखा हुआ है। अब एहोल है जो आपका अभिलेख है जो किसमें लिखा हुआ है? तो संस्कृत काव्य में लिखा हुआ है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि एहोल अभिलेख जैन कवि रविकृति द्वारा रचित है। जो एहोल अभिलेख है वो किसके द्वारा? तो जैन के कवि थे रवि कृति, उन्हीं के द्वारा एहोल अभिलेख लिखा गया है। और किस भाषा में फ्रेंड्स? अभी हमने देखा संस्कृत काव्य में लिखा हुआ ये। अगला है गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक, ये भी पूछा जाता है। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक नागभट्ट प्रथम था। इसका शासनकाल है फ्रेंड्स आपका सात सौ तीस ईस्वी सात सौ छप्पन ईस्वी था। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना सात सौ छत्तीस ईस्वी में दंती दुर्ग ने किया था, ठीक है। कुषाण वंश का किसने किया था फ्रेंड्स? कुजलिस कडफिलिस किया था, कडफिसेस। और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने किया था? दंती दुर्ग ने किया था। उसने मान्यखेट को अपनी राजधानी बनाया था। ये भी सवाल पूछा जाता है कि राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन था? तो दंती दुर्ग था। कितना ईस्वी में? सात सौ छत्तीस ईस्वी में। और इसकी राष्ट्रकूट की राजधानी कहाँ थी फ्रेंड्स? तो मान्यखेट को बनाया था, मान्यखेट राष्ट्रकूट वंश की राजधानी मान्यखेट था। आगे दंती दुर्ग के संबंध में कहा जाता है कि उज्जैनी में उसने हिरण्यगर्भ यानी महादान यज्ञ करवाया था, ठीक है। तो हिरण्यगर्भ यानी महादान यज्ञ किसने करवाया था? तो दंती दुर्ग ने करवाया था। कहाँ? उज्जैनी में, याद रखिएगा, ठीक है। हिरण्य हिरण्यगर्भ यज्ञ किसने करवाया था? तो दंती दुर्ग ने करवाया था फ्रेंड्स।
दंतिदुर्ग कौन था? राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि राष्ट्र राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष प्रथम का जन्म 800 ईस्वी में नर्मदा नदी के किनारे श्री भावन नामक स्थान पर सैनिक छावनी में हुआ था, ठीक है। तो आपका अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश से? राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है। हर्ष ने अपनी राजधानी, ठीक है, अमोघ वर्ष, हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कनौज स्थानांतरित किया था, ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स। हर्ष यानी समझ रहे हैं ना, हर्ष मतलब हर्ष, हर्षवर्धन, तो हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कनौज स्थानांतरित किया था, ये बिहार पुलिस में प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तो थानेश्वर से कनौज राजधानी किसने स्थानांतरित किया था? तो हर्षवर्धन ने किया था। हर्ष के समय प्रति पांचवें वर्ष प्रयाग के संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयो, आयोजन किया जाता था जिसे महामोक्ष परिषद कहा गया है। किसके शासनकाल में? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में हर प्रति पांचवें वर्ष प्रयाग के संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयोजन किया जाता था जिसे महामोक्ष परिषद भी कहा जाता है। देखिए क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स आपका हेनस्वांग, हेनस्वांग जो आपका हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था, तो हेनस्वांग स्वयं छठे समारोह में उपस्थित था। हर्षवर्धन के समय की प्रमुख घटना चीनी यात्री हेनस्वांग के भारत आगमन थी। ये तो बहुत ही फेमस है क्वेश्चन फ्रेंड्स। तो हेनस्वांग आया था, चीनी यात्री था, हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। अपनी भारत यात्रा के ऊपर उसने एक ग्रंथ लिखा जिसे सी यू की कहा जाता है। ये भी देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, याद रखिएगा। जब वो भारत के यात्रा किया फ्रेंड्स हर्षवर्धन के शासनकाल में, तो उसने ग्रंथ लिखा था जिसका नाम क्या है? सी यू की कहा जाता है। पूछा जाता है सी यू की के रचनाकार कौन है, किसने लिखा है? तो ये आपका हेनसांग ने लिखा जाए। इसने भीनमाल की यात्रा भी की थी, भीनमाल की जगह के नाम है, वहाँ की यात्रा की थी। हेनसांग को राज यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। शाक्यमुनि भी कहा जाता है। तो हेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है? हेनस्वांग को कहा जाता है, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। छह सौ सैंतीस ईस्वी में हेनस्वांग नालंदा विश्वविद्यालय गया। इस समय यहाँ के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए हेनस्वांग है जो फ्रेंड्स आपका नालंदा का विश्वविद्यालय जिसे कुमार गुप्त ने बनवाया था, वहाँ ये इसको वहाँ का यात्रा किया था। तो जब हेनस्वांग नालंदा विश्वविद्यालय गया था तो उस समय यहाँ का जो आचार्य था, जो कुलपति था, कौन था? तो आचार्य शीलभद्र थे। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यानी कि उस समय वहाँ का कुलपति कौन था? आचार्य शीलभद्र था, जिस समय हेनस्वांग चीनी यात्री नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण किया था। आचार्य शीलभद्र याद रखिएगा। हेनस्वांग के अनुसार मथुरा उस समय की सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था। हेनस्वांग ने बताया था कि मथुरा है जो उस समय सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था, जबकि वाराणसी रेशमी वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था। दोनों ही पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आजकल है थोड़ा डीप क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। पहले पूछा जाता था कि हेनस्वांग किसके शासनकाल में आया था, बस इतना ही कि हर्षवर्धन के शासनकाल में। अब पूछता है फ्रेंड्स कि हेनस्वांग के अनुसार उस समय सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो मथुरा था। और रेशमी वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो वाराणसी था, ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। प्राचीन कालीन चीनी लेखकों ने भारत का उल्लेख यिन तू यिन तु तथा थियान तु नाम से किया है, ठीक है। प्राचीन कालीन चीनी लेखकों ने, देखिए चीनी के जो लेखक था वो भारत का उल्लेख किसमें क्या क्या है, ची यिन तु तथा थियान तु नाम से किया है। नालंदा विश्वविद्यालय को यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है, सभी को पता है ये विश्व धरोहर में नालंदा विश्वविद्यालय शामिल है, कुमारगुप्त के द्वारा बनाया गया था। नालंदा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी के अधीन तुर्क मुस्लिम आक्रमणकारियों द्वारा ग्यारह सौ तिरानवे में नष्ट कर दिया गया था। देखिए डेट आप याद रखिएगा, बनवाया था कुमारगुप्त ने। अब बख्तियार खिलजी के अधीन के जो तुर्क मुस्लिम तुर्क मुस्लिम आक्रमणकारी था वो ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में से नष्ट कर दिया था। अगला पॉइंट आपका फ्रेंड्स कि विक्रमशिला के प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल द्वारा की गई थी। ये देखिए बार बार पूछा जाता है, विक्रमशिला के प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना कौन किया था, तो पाल शासक धर्मपाल द्वारा किया गया था, ठीक है। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित खजुराहो की में चंदेल राजाओं द्वारा निर्मित मंदिर आज भी चंदेल स्थाप्य स्थापत्य की उत्कृष्टता का बखान करता है। अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स कि आपका मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में, जिला याद रखिएगा, खजुराहो मंदिर है जो कहाँ स्थित है, तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिला में स्थित है, जिसको चंदेल शासकों ने बनाया था, ठीक है। वो आज भी चंदेल के जो स्थापत्य कला है की उत्कृष्टता का वर्णन करता है, बखान कर रहा है। अगला पॉइंट है आपका फ्रेंड्स कि खजुराहो के मंदिरों में कंदारिया महादेव मंदिर सर्वोत्तम है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खजुराहो का जो चंदेल का मंदिर बन, चंदेलों द्वारा बनाया गया था, उसमें जो कंदा आ, सर्वोत्तम मंदिर कौन है, तो कं, कंदा कंदरिया महादेव का मंदिर सर्वोत्तम है, ठीक है, याद रखिएगा, खजुराहो के द्वारा सब बनाया गया था। यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक स्थलों में कौन कौन है फ्रेंड्स, जो मध्य प्रदेश में तो खजुराहो का मंदिर है, भीमबेटका की गुफाएं, देखिए पूछा जाता है भीमबेटका की गुफा कहाँ है, जा आपका मध्य प्रदेश में जो शैल चित्रों के बारे में जाना जाता है भीमबेटका फ्रेंड्स, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो ये पूछा जाता है कि भीमबेटका कहाँ पड़ता है, तो मध्य प्रदेश में पड़ता है। और ये खजुराहो का मंदिर और भीमबेटका की गुफाएं एवं सांची का स्तूप सभी है जो आपका ऐतिहासिक स्थल है जो आपका यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल है। तो मध्य प्रदेश के देख लिए फ्रेंड्स, ये सब मध्य प्रदेश में पड़ता है। खजुराहो का मंदिर कहाँ पड़ता है, तो मध्य प्रदेश में जो विश्व धरोहर सूची में शामिल है, भीमबेटका की गुफाएं भी शामिल है और सांची का स्तूप भी है जो आपको शामिल है। सब मध्य प्रदेश का ऐतिहासिक स्थल है जो विश्व धरोहर में शामिल है। खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि खजुराहो है जो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है, जो आपका चंदेलों के द्वारा बनाया गया था। दशावतार मंदिर देवगढ़ ललितपुर में स्थित है, याद रखिएगा, दशावतार मंदिर देवगढ़ ललितपुर में स्थित है तथा यह मंदिर गुप्तकालीन है, ठीक है। दशावतार मंदिर है जो आपका गुप्तकालीन मंदिर है। माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हुए पूछा जाता है। देखिए आजकल यही पूछा जाता है कि माउंट आबू के पहले पूछा जाता था दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ है, तो राजस्थान माउंट आबू में, लेकिन किसके बने हुए फ्रेंड्स, तो ये संगमरमर के बने हैं, जिनका निर्माण गुजरात के चालुक्य सोलंकी शासक भीम प्रथम के सामंत बिमल शाह ने करवाया था। ये पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा।
माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर है जो आपका संगमरमर के बने हुए हैं और इसका निर्माण क्या था कौन, तो आपका चालुक्य में कौन सा, चालुक्य में सोलंकी चालुक्य के शासक, यानी चालुक्य में वातापी था, सोलंकी था, इस तरह से था ना फ्रेंड्स। तो आपका चालुक्य सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के सामंत, क्या नाम है उनका, भीमदेव प्रथम के सामंत बिमल शाह ने करवाया था। तो याद से याद रखिएगा, दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण चालुक्य सोलंकी वंश के शासक था जो भीमदेव, उसका भीमदेव भीम भीमदेव के भीमदेव प्रथम के सामंत क्या नाम क्या था, बिमल शाह ने करवाया था। तो डायरेक्ट याद रखिए, बिमल शाह ने करवाया था दिलवाड़ा का जैन मंदिर का निर्माण। और ये बिमल शाह कौन था, तो आपका भीमदेव का प्रथम का सामंत था। अगला पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स कि एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफा मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों द्वारा किया गया था, ये भी पूछा जाता है। एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफा मंदिर है जिसका निर्माण राष्ट्रकूट शासकों द्वारा कराया गया था। एलिफेंटा से कुल सात गुफाएं मिले, टोटल कितने, सात गुफाएं मिले, जिसमें से पांच गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, जिनमें देखिए यहाँ पर हिंदू धर्म मुख्यतः शिव से संबंधित है। देखिए एलिफेंटा से कुल सात गुफाएं मिले हैं, जिसमें से पांच गुफा मंदिर प्राप्त हुआ है। पांच गुफा मंदिर है जिनमें हिंदू धर्म में सबसे मुख्य देवता का शिव से संबंधित है, शिव से संबंधित मूर्तियां हैं। साथ ही यहाँ दो बौद्ध गुफाएं भी है, यानी शिव धर्म के भी गुफा मिला है और बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी मिली है। एलोरा का कैलाश मंदिर शैलकृत स्थापत्य का उदाहरण है, ठीक है। जो एलेरा एलोरा का कैलाश मंदिर महाराष्ट्र में है वो शैलकृत स्थाप स्थापत्य का उदाहरण है। द्रविड़ शैली के विश्व प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपका कि विश्व प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने किया था, तो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। और कौन सा शैली में किया था फ्रेंड्स, तो द्रविड़ शैली में, याद रखिएगा। तो द्रविड़ शैली के विश्व प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। अब देखिए गुप्तकालीन प्रमुख मंदिर है फ्रेंड्स यहाँ पर, ठीक है, कहाँ कहाँ पड़ता है जो गुप्तकालीन मंदिर है, जैसे विष्णु मंदिर है, विष्णुपद मंदिर नहीं, विष्णुपद तो आपका गया में पड़ता है, ठीक है, सबको पता है, लेकिन विष्णु मंदिर रहेगा तो आपका मध्य प्रदेश तिगवा में पड़ता है। शिव मंदिर है जो भूमरा, भूमरा जगह कहाँ है, मध्य प्रदेश में पड़ता है। पार्वती मंदिर देखिए नचना कुठार, ये भी मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये सभी गुप्तकालीन मंदिर है। दशावतार मंदिर है कहाँ पड़ता है, उत्तर प्रदेश के देवगढ़ में पड़ता है। उसके बाद में शिव मंदिर है फ्रेंड्स तो आपका खोह मध्य प्रदेश में पड़ता है। भीतरगांव मंदिर पड़ता है जो कानपुर उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ये सभी है जो आपका गुप्तकालीन प्रमुख मंदिर का दिया हुआ है फ्रेंड्स, कहाँ पड़ता है जी। अब अगला पॉइंट को देखें कि अजंता की गुफा संख्या सोलह में उत्तीर्ण मरणासन राजकुमारी का चित्र एलोरा में प्रशंसनीय है, याद रखिएगा। अजंता की गुफा संख्या कितना में, सोलह में उत्कीर्ण मरणासन राजकुमारी का चित्र एलोरा में प्रशंसनीय है। पुरी स्थित कोणार्क का विशाल सूर्यदेव का मंदिर नरसिंह देव प्रथम प्रथम चोडगंग ने बनवाया था। ये भी इंपॉर्टेंट है कि पुरी स्थित कोणार्क का जो विशाल है मंदिर है, सूर्यदेव का मंदिर है, उसका निर्माण किसने, तो नरसिंह देववर्मन प्रथम चोडगंग ने करवाया था।
कोणार्क के सूर्य मंदिर को काला पैगोडा, ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है, पहले देख चुके हैं, बता चुके हैं। कोणार्क का सूर्य मंदिर जो उड़ीसा में पड़ता है फ्रेंड्स, इसे काला पैगोडा भी कहा जाता है। उसके बाद में आपका है फ्रेंड्स कि मढ़ोड़ा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है, ठीक है। कोणार्क का सूर्य मंदिर आपका उड़ीसा में काला पैगोडा जैसे कहा जाता है, और मढोरा मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है और इसका निर्माण सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम द्वारा करवाया गया था, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में है, इसका निर्माण सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम द्वारा कराया गया था। लिंगराज मंदिर ओडिशा के भुवनेश्वर में स्थित है, इस मंदिर की शैली नागर है, यानी लिंगराज जो उड़ीसा का भुवनेश्वर में है वो कौन सा शैली में बना है, तो नागर शैली में ये बना हुआ है। चलिए फ्रेंड्स अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है कि जगन्नाथ मंदिर ओडिशा राज्य के पुरी जिले में स्थित है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जगन्नाथ मंदिर कहाँ है? ओडिशा के पुरी राज्य में स्थित है। यह मंदिर नागर शैली में भी है। लिंगराज मंदिर भी नागर शैली में है और जगन्नाथ मंदिर भी जो आपका उड़ीसा का वो भी नागर शैली में है। अंकोर वाट मंदिर समूह का निर्माण कंपूचिया वर्तमान में कंबोडिया के शासक सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा बारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में अपनी राजधानी यशोध यशोधरपुर वर्तमान में अंगकोर में कराया था, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट है कि बोरोबुदुर का प्रख्यात स्तूप इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। ये पूछा जाता है बोरोबुदुर का जो प्रख्यात स्तूप है वो कहाँ है फ्रेंड्स, तो इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। बोरोबुदुर का प्रख्यात स्तूप इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। बोरोबुदुर एक यूनेस्को द्वारा मान्य विश्व विरासत स्थल है, ठीक है। ये बोरोबुदुर है जो अब यूनेस्को के धरोहर सूची में शामिल है। उसके बाद में आपका है फ्रेंड्स कि पांड्यों के राज्यकाल में द्रविड़ शैली में मंदिरों का निर्माण हुआ था। पांडे पांड्यों का राजकाल चल रहा था तो जो मंदिर का निर्माण हुआ था पांड्यों में वो द्रविड़ शैली का प्रयोग किया गया था। महाबलीपुरम में रथ मंदिर का निर्माण पल्लव शासकों द्वारा करवाया गया था, ठीक है। महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण पल्लव शासकों द्वारा कराया गया था। अगला है फ्रेंड्स कि पल्लवकालीन मा, मा, मामल शैली में बने रथों या एकात्मक मंदिरों में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है, ठीक है। कौन सा रथ छोटा है? तो आपका द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। संगम युग में दक्षिण भारत में पांड्य राजाओं के संरक्षण में तीन संगम आयोजित किए गए थे, ठीक है। कौन कौन है फ्रेंड्स आपका तीन संगम आयोजित किया गया था? प्रथम संगम, द्वितीय और तृतीय संगम, स्थान और उसका अध्यक्षता किसने किया था? ये देखिए संगम युग में दक्षिण भारत में पांड्य राजाओं के संरक्षण में तीन संगम आयोजित किए गए थे। प्रथम संगम है मदुरई में हुआ था और ये इसका अध्यक्ष कौन था? तो अगस्त्य ऋषि था। द्वितीय संगम हुआ था कपाटपुरम में अल अलैवाई, इसका अध्यक्ष कौन था? अगस्त्य ऋषि तथा तोलकप्पियर। तृतीय हुआ था फ्रेंड्स आपका मदुरई में, ठीक है। तृतीय संगम मदुरई में हुआ था जिसके अध्यक्ष कौन थे? नकीकर नक्कीरर था। अगला पॉइंट को देखिए, अगला पॉइंट आपका है कि दक्षिण भारत के आर्यकरण का श्रेय महर्षि अगस्त अगस्त्य को दिया जाता है। दक्षिण भारत के आर्यकरण का श्रेय महर्षि अगस्त्य को दिया जाता है।
महर्षि अगस्त्य को तमिल साहित्य के जनक के रूप में जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तमिल साहित्य का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, तो तमिल साहित्य का जनक किसे कहा जाता है? महर्षि अगस्त्य को कहा जाता है। और ये महर्षि अगस्त्य कौन थे फ्रेंड्स? ये भी अभी हमने बताया कि दक्षिण भारत के जो आर्यकरण का श्रेय जाता है इन्हीं को जाता है, और यही महर्षि अगस्त्य को ही तमिल साहित्य के जनक कहा जाता है। शिल्पाधिकारम का लेखक एंग्लो आर्डिगल था, ठीक है। शिल्पा शिल्पाधिकारम के लेखक कौन था फ्रेंड्स? तो एंग्लो आर्डिगल था। संगम साहित्य के केवल चोल, चेर एवं पांड्य राजाओं के उद्भव और विकास का विवरण प्राप्त होता है, ठीक है। जो संगम साहित्य में है जो किस कौन कौन किसका मिलता है वर्णन, तो चोल के, चेर के एवं पांड्य राजाओं के उद्भव और विकास का विवरण प्राप्त मिलता है, ठीक है। संगम साहित्य में याद रखिएगा चोल, चेर और पांडव का। कुरल तमिल साहित्य का बाइबल तथा लघु वेद माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कुरल क्या है फ्रेंड्स? कुरल याद रखिएगा, कुरल को तमिल साहित्य का बाइबल कहा जाता है, ठीक है। अभी हमने देखा यहाँ पर क्या फ्रेंड्स कि तमिल साहित्य के जनक किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा महर्षि अगस्त्य को कहा जाता है। और तमिल साहित्य का बाइबल किसे कहा जाता है, तो आपका कुरल को तमिल साहित्य का बाइबल कहा जाता है तथा लघु वेद भी माना जाता है। ये कुरल को तमिल साहित्य का बाइबल भी और लघु वेद भी माना जाता है, कुरल को याद रखिएगा। इसे मुपाल भी कहा जाता है, ठीक है। तमिल साहित्य कुरल को मुपाल भी कहा जाता है, क्या? मुपाल। इसकी रचना सुप्रसिद्ध कवि तिरुवल्लुवर ने की थी, ठीक है। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, कुरल, कुरल जिसे तमिल साहित्य का बाइबल कहते हैं, लघु वेद भी कहा जाता है, इसका रचना किसने किया था? तो तिरुव तिरुवल्लुवर ने की थी। चोल स्थापत्य के उत्कृष्ट नमूने तंजौर के शिव मंदिर जो राजेश्वर जो राज राजेश्वर या बृहदेश्वर नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। चोल स्थापत्य के, ठीक है, चोल स्थापत्य के उत्कृष्ट नमूना है तंजौर के शैव मंदिर जो राज राजेश्वर या बृहदेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है। याद रखिए तंजौर के शैव मंदिर है जो आपका राज राजेश्वर या बृहदेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है, का निर्माण राज राज प्रथम के काल में हुआ था। पूछा जाता है तंजेश्वर का शैव मंदिर जिसे हम लोग क्या कहते हैं, राज राजेश्वर या बृहदेश्वर कहा जाता है, इसका निर्माण किसके काल में हुआ था? तो राजराज प्रथम के शासन काल में हुआ था। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स की चोलों की राजधानी तंजौर थी, ये भी याद रखिए, चोलों की राजधानी कहा तंजौर थी। इसके अतिरिक्त गंगईकोंड चोलपुरम भी चोलों की राजधानी थी, तंजौर भी थी और ये भी थी, गंगईकोंड चोलपुरम भी। संगम काल में चोलों की राजधानी कहाँ थी? तो उरईपुर, उरैयूर थी, ठीक है, उरैयूर। संगम काल में चोलों की राजधानी उरैयूर थी। अगला पॉइंट आपका फ्रेंड्स कि पारन परांतक प्रथम ने मदुरा के पांड्य राजा को हराकर मदुरै कोंड उपाधि धारण की, ठीक है।
परांतक प्रथम ने मदुरा के पांड्य राजा को हराकर मदुरै कोंड की उपाधि धारण की। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि कोलू कुलोत्तुंग प्रथम के समय में श्रीलंका के राजा विजय बाहु ने अपनी स्वतंत्रता घोषित की। ठीक है, कुलोत्तुंग प्रथम के समय में श्रीलंका का राजा विजय बाहु ने, कौन था? विजय बाहु ने अपनी स्वतंत्रता घोषणा की। चोल शासक कुलोतुंग प्रथम के शासनकाल में 1017 ईस्वी में बहत्तर सौदागरों का एक चोल दूत मंडल चीन भेजा गया था। याद रखिएगा, चोल शासक किसके? तो कुलोतुंग प्रथम के शासनकाल में 1077 ईस्वी में बहत्तर सौदागरों का एक चोल दूत मंडल चीन भेजा गया था। ये सब क्वेश्चन देखिए बीपीएससी में भी इतना डीपली पूछा जाता है, तो देख लीजिएगा फ्रेंड्स। शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा उन्हें गुरु यानी शिक्षक के रूप में प्रदर्शित करती है। शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा है जो उन्हें क्या गुरु या शिक्षक के रूप में प्रदर्शित करती है। इस वीडियो का लास्ट पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स। आपका दो तीन दिन में प्राचीन इतिहास खत्म हो जाएगा टोटल फ्रेंड्स, एक दिन सॉरी एक से दो दिन में प्राचीन इतिहास खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग मध्यकालीन इतिहास देखेंगे, उसके बाद आधुनिक इतिहास देख लेंगे। ठीक है, चालुक्यों के शासनकाल में प्रायः महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था। किसके शासनकाल में? तो क्वेश्चन देखिए ऐसे पूछा जाता है, किसके शासनकाल में चालुक्यों सॉरी महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था? दे देगा फ्रेंड्स, चोल दे देगा, गुप्त देगा, इस तरह से दे देगा। तो चालुक्यों के शासनकाल में जो महिला थी उसको उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था। तो ये आज का लास्ट पॉइंट था फ्रेंड्स। ठीक है, तो कल फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए thank you, धन्यवाद।